ब्लड हमारे शरीर का सप्लाई एजेंट है और इसका प्रेशर एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पैरामीटर। अगर ब्लड प्रेशर कम हो तो सप्लाई ठीक से नहीं पहुंचती है शरीर में, और अगर प्रेशर ज़्यादा हो जाए तो फिर टूट फूट हो सकती है, लीकेज हो सकती है। आज हम इसी इम्पॉर्टेंट पैरामीटर की बात करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले जान लें कि ब्लड प्रेशर होता क्या है। तो जो हमारा heart है ये एक पंप है और ये खून को घुमाता है पूरे शरीर में। तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट होता है और एक्सपांड होता है तो ये ब्लड घूमता है हमारी आर्टरीज़ में, और जब ये ब्लड घूमता है आर्टरीज़ में तो आर्टरीज़ की दीवारों पे एक प्रेशर लगता है, उस प्रेशर को कहते हैं ब्लड प्रेशर। तो जब heart कॉन्ट्रैक्ट होता है, मतलब खून भेजता है, उस टाइम के प्रेशर को कहते हैं सिस्टोलिक प्रेशर, और जब heart एक्सपांड होता है, मतलब heart ब्लड रिसीव करता है, तो उस टाइम के प्रेशर को कहते हैं डायस्टोलिक प्रेशर। अब ये प्रेशर डिपेंड इस पे करता है कि कितने खून की ज़रूरत है। अगर ज़्यादा खून की ज़रूरत है तो heart ज़्यादा खून पंप करेगा। जैसे मान लीजिए आप वेट लिफ्टिंग कर रहे हैं या दौड़ रहे हैं तो ज़्यादा खून पंप किया जाएगा। आप सो रहे हैं तो कम खून पंप किया जाएगा। तो सिचुएशन के हिसाब से खून की रिक्वायरमेंट घटती बढ़ती है। लेकिन फिर भी इसका जो प्रेशर है वो एक लिमिटेड दायरे में रहना चाहिए, उसको बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। और इस दायरे को मेंटेन करने का जो सबसे इम्पॉर्टेंट काम करती हैं वो हमारी आर्टरीज़ करती हैं। आर्टरीज़ की जो दीवारें हैं वो फ्लेक्सिबल होती हैं, तो चाहे खून कम जा रहा हो चाहे ज़्यादा जा रहा हो, वो कोशिश ये करती हैं कि जो ब्लड का जो प्रेशर है वो एक, एक सीमित दायरे में बना रहे। तो आइए अब हम बात कर लेते हैं कि ब्लड प्रेशर की नॉर्मल वैल्यूज़ क्या हैं। तो 90 से 120 का सिस्टोलिक और 60 से 80 के बीच का डायस्टोलिक एक नॉर्मल रेंज मानी जाती है। हालांकि ये मानते हैं कि 120 बाई 80 का ब्लड प्रेशर बढ़िया होता है, लेकिन एक्चुअली जो एक बेहतरीन वैल्यू है ब्लड प्रेशर की वो 105 बटे 70 की है। अभी हाल में ही हाइपरटेंशन की डेफिनेशन चेंज हुई है। पहले ये मानते थे कि 140 बाई 90 तक आपको ब्लड प्रेशर की दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है। <coughs> थोड़ा ब्लड प्रेशर ज़्यादा तो है लेकिन बगैर दवाई के चलेगा, हाइपरटेंशन नहीं है उतना ज़्यादा। लेकिन अभी डेफिनेशन चेंज हुई है और नई डेफिनेशन ये कहती है कि 80 के ऊपर का डायस्टोलिक कभी नहीं है, बल्कि 140 बाई 90 तो हाइपरटेंशन स्टेज 2 है, तो आपका जो डायस्टोलिक है वो 80 के ऊपर नहीं होना चाहिए। और अगर इस नई डेफिनेशन के हिसाब से देखें तो पता चलेगा कि दुनिया के करीब करीब आधे लोगों में अब हाइपरटेंशन है।
अब सवाल उठता है कि इतने सारे लोगों में हाइपरटेंशन कैसे हो गया? तो इसके दो बड़े कारण हैं। पहला कारण यह है कि इंसानों के शरीर में, बल्कि मैं तो कहूँगा कि दिमाग में भी बहुत सारा कचरा इकट्ठा हो गया है और ये कचरा नॉर्मल फ्लो में रुकावट डालता है। और दूसरी प्रॉब्लम ये है कि हमारी जो आर्टरीज़ हैं उनमें रिजिडिटी आ गई है, बल्कि मैं तो कहूँ कि हमारे माइंड में भी रिजिडिटी आ गई है। तो ये जो रिजिडिटी है और ये जो कचरा है, ये दोनों मिलके हाइपरटेंशन कर रहा है। और ये जो हाइपरटेंशन होना है, ये एक तरीके से हमारे शरीर की एडेप्टिव मैकेनिज्म है, क्योंकि अब शरीर में ब्लड की रिक्वायरमेंट तो है और अगर रुकने में, जाने में, चलने में प्रॉब्लम हो रही है तो नेचुरली प्रेशर बढ़ जाएगा। तो हाइपरटेंशन होना एक तरीके से हमारे शरीर की एडाप्टिव मैकेनिज्म है। लेकिन ये मैकेनिज्म ठीक नहीं है, क्योंकि अगर लंबे समय तक प्रेशर ज़्यादा रहता है तो फिर टूट फूट हो सकती है, ब्रेन हेमरेज हो सकता है, किडनी फेलियर हो सकता है, heart अटैक हो सकता है। तो हम क्या है कि फिर ब्लड प्रेशर को सीमित रखने के लिए दवाइयाँ लेते हैं। तो बीपी कम करने की दवाई लेते हैं, कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए स्टेटिन्स लेते हैं और खून को पतला करने के लिए एस्प्रिन लेते हैं। लेकिन इनकी अपनी समस्याएं हैं। जो ये इको एस्प्रिन है, इससे कई दफ़ा ब्रेन हेमरेज हो जाता है। कोलेस्ट्रॉल कम करने की दवाई heart को वीक करती है और ये जो बीपी कम करने की दवाइयाँ हैं, एक्चुअल में इनका जो काम करने का मैकेनिज़्म है वो ये है कि ये अक्सर जो heart की पंपिंग है उसको स्लो कर देती हैं, कम कर देती हैं, heart बीट कम कर देती हैं। तो कुल मिला के जो कार्डियक ब्लड आउटपुट है वो कम हो जाता है। और ये जो ब्लड आउटपुट कम होने से होता यह है कि फिर शरीर में सब जगह बराबर खून नहीं पहुंचता है और इस खून नहीं पहुंचने से कई समस्याएं होती हैं। अभी हाल में तीन बहुत डिस्टर्बिंग रिपोर्ट्स आई हैं। पहली रिपोर्ट आई है जो ये कहती है कि बीपी की दवाइयाँ डेथ के चांसेस बढ़ा देती हैं। हाँ जी, मैं कह रहा हूँ डेथ के चांसेस। और दूसरी रिपोर्ट ये कहती है कि बीपी की दवाई से कैंसर हो सकता है। और तीसरी रिपोर्ट ये कह रही है कि बीपी की दवाई से डिप्रेशन हो सकता है, मूड स्विंग हो सकता है। अब सवाल उठता है कि अगर बीपी की दवाइयाँ इतनी ख़राब हैं तो क्या उन्हें लेना चाहिए, उन्हें बंद नहीं कर देना चाहिए? नहीं, उनको बंद बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप अचानक बीपी की दवाइयाँ बंद कर देते हैं तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। heart अटैक हो सकता है, किडनी फेलियर हो सकता है, ब्रेन हेमरेज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो बीपी की दवाइयाँ अचानक से बंद नहीं करनी चाहिए। करना ये चाहिए कि हम लाइफ स्टाइल सुधार के अपना बीपी परमानेंटली ठीक कर लें। हाँ जी, आप ठीक सुन रहे हैं, मैं कह रहा हूँ कि बीपी परमानेंटली ठीक हो सकता है, वैसे ही जैसे डायबिटीज़ परमानेंटली ठीक हो सकता है। ये परमानेंटली ठीक कैसे होगा, इसकी बात हम करेंगे अगली एपिसोड में।